तो मैं सोची तो थी कि मैं अभी कोई वीडियो नहीं बनाऊंगी सीथे बनाऊंगी उतर के बाट पते है मेरे साथ भी क्या हुआ तो यह मेरे साथ ही होता है ह patient वेलकम बैक तुमाय यूटुब चैनल कैसे हैं आप सभी होप सभी यद्राथ यूप केorama आप ही जाधा अँगे मैं भी बहुत जाधा हुए तो स्वागत है आपने मेरा इस न्यूँ ब्लावग में और आज का ब्लावग बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है इंट्रेस्टिंग इसलिए होने वाली है क्योंकि मैं जा Coron Si जा रही हूँ अपने कहीं जा रही हूँ वो मैं अपको भी हो बताऊंगी good बटाना होगा तो बता दूंगी अधर्वाइस नहीं बताऊंगी तो मैं तो फिलाल अभी अखेले जारी हो अभी बज रहा है दो पहर के दो तीन बजी हमारी ट्रेन है और मैं एक वन नाइट स्टे करने वाली वह भी क्या होने वाला है तो जो भी होने वाला आप लोगों के स जारा फिर आखरी के 10 मिनट बचे रहते जाम में जैसे होता है ना कि आखरी के 10 मिनट पता नहीं एकदम से कैसे को श्राइन आंसर सब याद आजाता है वैसे मुझे सोचना होता है कि यह करना है वो करना और इसलिए सारे वीडियो में मैं बोलती हूं मैं बहुत जादा सो फाइनली गाईज मैं अभी बैद गणी आखरी आज़ आट जैसे की आप देख पारे और मैं जारी मुझे आखरी कि मैंने आपको बताया था तो तो उच्छे नहीं पता विंडो साइड मुझे मिली हूई है तो और मैं जा रही आए आप लोगों को जा आई दिखाई दी तो अभी हम जाते हैं आदे रास्पे साथ पॉंच गए और यहां पर यह तो जगा है थोड़ा साथ लग रहा खेट खेट काइप का है कि यहां पर फूरा ग्रीन कुछ है वैसे हम फ्रॉंट केमरा से ही बनाते हैं तो चलिए मैं अपसे मिलती हूं थोड़े देर में ऐसे जब पहले वाला रिकाट करें ते ना उससे अच्छे मेरा सकल भी लग रहा है चमक रहा है सुंदर सुंदर तो फैनली गाइज अभी हम पहुंच गए है आधे रास्ते से भी जादा मतलब और वन आवर में हम लगवा कैलकटा पहुंची जाएंगे और कसम से में मतलब इतना इक अलग खर्चा वह भी हम सायद है बैंडल में तो चलिए मैं आप से सिधे ना उतर के मिलूंगी क्योंकि मैं बहुत जादा बीबोर हो रही हो और ट्रेन में दिखाने लाएगी खुछ भी वैसा नहीं है तो चलिए मैं आप से सिधे अभी उत्रूंगी स्टेशन में तभ अठोन में फार्बरी चोट्लेट ब्राउं कटर का वेपर भी है प्लस इसमें लिखा हुँ है तार्च छोकलेट और जब मैं इसने खा रही हूं ट्रस्टमी ख़ी नहीं इसमें ऊपको दिखाती हूं तो कैमबरा कहां रखे भाई इसमें dark chocolate, कहा है नहीं थो कोई cream ही नहीं है तो इसमें पोड़ी नहीं इसमें 5 रूभी उसके का पापड़ी दिये उसके का पापड़ी बहुंत पॉरी ठ्लेन में आप लोग कुछ भी अगर खाओगे तो अपने जरीक सही खाना मेरा तो पैसा बर्बाद पांच रुपय पर बाद, दस रुपय पर बाद, तभी के लिए इतना ही माल मिलते हैं थोड़े दिन में तो फैनिली गाइस, अभी सिफ पांच, कितने मिनट में पहुंचे हैंगे, हावड़ा, करेबं तेन टुफिटीन मिंट्स में लगबग पहुंच गया हैं, अभी जब ह पहुं हम लोग कोई स्टेशन में जाते हैं तो फिर असे धीरे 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 जा रहा है, धीरे मतलब धीरे अपने ट्रैक में पता है? पता है अईसे होता है हावरा के टाम, अइछिव बड़े-बड़े स्टेशन में रहा हूँग तो अभी हम बस पांच नहीं वाले हैं, प गईपनेक होगी तो उठाप लोगों को और भी चीज़ दिखाऊंगे सबसे अच्छी छीज तो यह है कि मैं पहली बार टार गयल्काटा रात में । तो वहाँ पे रातमे जो लुचे समें सिटी अप जो दो बोलता हूं ऑे को मियरे तेखना है मैं आप लोगों को भी दिखाना है इन फैक्ट मेरे जो ओडियन्स है उनको दिखाना है तो चलिए चलते हैं मैं आप से मिलूँगी सीधी अभी उतनने के बाद आप कोई अभी हम पहुच गया है अभी हम पहुच गया है है हावरा स्टेशन और अभी हम जाएंगे यहां से तनीशा कहा जाएंगे यहां से ने घर कहा नाम नियू टाउन अभी हम जाएंगे यहां से और तेर घंटा लगेगा तो चलिए चलते हैं और इसके बाद साइज हम लोग पस कड़ी करेंगा पहली बार सच्पतो हमें पहली बार इस त्राइम में यहां पर उतरी हूँ और यार यह फोन ने जो दोका दिया है ना देखो यह पुली नीरा ब्लिंक हो रहा है तो चलिए इस्टेशन से निकलने के बाद मैं आप से और यह मैं आपको वापस दिखा रही हूँ अपना हावरा पीच और यहां पे हैं बहुत सारे स्ट्रीट फूड यहां का स्ट्रीट फूड का बाद ही अलग होता है जो भी बोलू पाट अब हम चल गए हैं एसी वाले बस पे यहां से हम जाएंगे आराम से तनीशा के घर तो बड़ा अच्छा लग रहा है बस भी काफी अच्छा है और बस दब चलेगी तब एसी वालों जाए तो पुलेगी थोड़ा बहुत पैसेंजर है तो चलिए वैसे मैं थोड़ा नीचे जाती हूं और आप लोगों को थोड़ा दिखाती हूं जिसे भी नियू टान जाना है वह आप उतरके स्टेशन उतरके आप लोग टूर्फ नंबर बस में आ सकते हों जो किस प्लानेट जाता है रवींद्र शदन जाता और पता नी और इक दो जगा जाता है फिलाल तो सब्सक्रापूर से थोड़ा सालग है अच्छा है तो यहां में आपको दिखा दे रही हूं और कसम से रात में कलकत्ता तो भाई कलकत्ता ही लगता कसम से अभी तो और मजा बाकी अभी पूरी रात हम इंजॉय करने वाले यार तो बस बहुत ज्यादा मुझे मजा आ रहा थ से रात का भाई हावड़ा ब्रीज आप देख लो लाइटिंग वाइटिंग जल रहा एक्दम ग्रीन-ग्रीन कलर का और यह रहा हमारा बस मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया फिलाल जो जो मैं देख रही वही मैं आपको दिखा रही हूं कि फोन ने मेरे को जो धोका दिया ना बाई गॉड तो यहां से करीबन टूएफ नमर बस है जो कि न्यू टाउन और इस प्लैनर वंडर्स प्लैनेट प्लैनेट पगेरा पहन चाहिंगी बहुत ज्यादा गर्मी लगी इसलिए हम सोचे इसी से चलते हैं तो चलिए जो दिखाना देखा दी हूं मैं आपसे मिलूंगी सीधे वही पर तब तक बाई गाइस पता है आप लोगों को मैं पच्पन वाली हरकत कर दी हूं पहले मैं बच्पन में पता है और पापर करीद के यहां पर पापर होते हैं ऐसे हरकत करते हैं और यह मेरी फ्रेंड ले लिए भी कोई नहीं इसको खतम करते हैं पिस नहीं आप से मिलूंगी तो फैनी निगाइज देखो हमारी बस अल्री निकल गई थी और यह हम हावडा प्रिच की तरफ जा रहे थे त यहां से गंगा नदी भी दिख रहा था और ब्रीज भी दिख रहा था जो कि बहुत जादा खुबस्वत लग रहा था तो मैं आप लोगों को भी दिखा दे रही थी इस वीडियो के माधियम से उसके बाद फिर हम जैसे ही क्रॉस करते उसके बाद हमारा आता है बैंगोल मत तो आप लोगों को पता है और यह देखो यह रहा कलकत्ता का सबसे बड़ा होटल जो की आई थिंक बैंगोल ऐसा कुछ नाम है मुझे अभी नाम एक्जैक्ट याद नहीं है ओके आप लोगों कौन देख रहे हो प्लीज मुझे बताएगा और आप लोगों को यह वीडियो क्योंकि बहुत ज्यादा तेज़ भूख लगी और मैं इतना जादा थक गई हूं पस में बैटे बैटे इतना जादा थक गई हूं इतना इंचन काम का कि नहीं थकता नहीं तो बैटे बैटे थक जाता है तो चली फुचका खा ले तो उसके बाद हम निकलेंगों दाश्ते म मैं आपसे मिलती हूं पहले में खुचका खाने के बाद अभी हम जा रहे हैं घड़ और कसम से यहां का वियू इतना अच्छा है ना मतलब पूरी थकावत मेरा इक्दम से चूमंतर हो गया चली मैं आपको थोड़ा साना बैक कैमरा से दिखाते हैं आप लोग समझ नहीं पा कि हम पैडल ही जाएंगे इसलिए हम ऐसे चल चल के जा रहे है और कसम से इतना अच्छा व्यू इतना अच्छा लग रहा है ना मेरे को यहां पे बढ़ा अच्छा लग रहा है याद तो चलिए मैं आपसे मिलते हूं और फिर हम अपने घर के तरफ जा रहा है थे तो यह घर के तरफ जो हमारा व्यू था वो भी बहुत अच्छा था तेको मैं तो फॉस्ट टाइम गए थी तो मुझे सची बहुत जादा वहां पे वहां का इन्वाइमेंट मुझे बहुत जादा अच्छा लग रहा तो इसलिए मैं सारा कुछ कैप्चर कर रही थी ताकि यह सारी चीज मैं अपने पास रखो और मेमोरेवल के साइट से रखो मतलब मुझे बहुत यह सारी चीजे कैप्चर करना अच्छा लगता है और रिबस हम यह नजारे देखते हैं गर के तरफ चले गए थे और फिर हम जैसी घर पहुंचते हैं उसके बाद मैं फ्रेश होने चली गई तो इसका सेकेंड पार बहुत ज़दी अप्र दोगा तो फैनली गाईज जैसे आप लोग देखी पा रहे हो मैं अभी आ गई हूं घर मतलब बहुत जादा थक गई हूं तो अभी मैं फ्रेश होने के बाद फिर नेक्स देखते क्या हो सकता है सबसे पहले तो मैं जाड़ी फ्रेश होने तो चलिए मैं पहले फ्रेश हो जाओ फिर मैं आपसे मिलते हो